Hello and welcome back guys, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का विषय मैं लेकर आया हूं half yearly exam ardhvaarshik परीक्षा वर्ष 2023 कक्षा नवी set paper A subject इंग्लिश के पेपर का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। इसका एनालिसिस करें और कमेंट्स बॉक्स में हमें बताएं कि किस प्रकार के डाउट्स आपके क्लियर हुए हैं और किस प्रकार में आपके डाउट है। तो पहले वाले सेक्शन में हम जब देखते हैं तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फॉरवर्ड कर दे ताकि आपके मित्रगण साथियों को इसका लाभ मिल सके। तो आगे की तरफ बढ़ते हैं। सेक्शन ए में रीडिंग स्किल में हम देखते हैं आपको पैसेज पढ़ना है, उसके आंसर देने हैं। तो मैं पटापट आपको एनालिसिस कर देता हूं इनके ऑप्शंस। तो यह पहले वाले का डी वाला ऑप्शन रहेगा और दूसरे वाले का भी डी वाला ऑप्शन रहेगा, थर्ड वाले का सी वाला ऑप्शन सही रहेगा। अंडरलाइन भी कर दिए और मैं इनको हाईलाइट भी करते जा रहा हूँ। फिर चौथे वाले का सी वाला ऑप्शन सही रहेगा। फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, पांचवें वाले का ए वाला ऑप्शन सही रहेगा, छठे वाले का तो छठा नहीं है इसमें, दूसरा वाला क्वेश्चन है, दूसरे वाले क्वेश्चन के भी ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है, तो पटापट इनको एनालिसिस कर देता हूँ। तो चलो, इसमें आपका बी वाला ऑप्शन सही रहेगा, दूसरे वाले में मेजर स्कोर में आपका सी वाला ऑप्शन सही रहेगा और थर्ड वाले में इट अक्रॉस ऑक्सीजन वाला ये सही रहेगा, सी वाला ऑप्शन। फोर्थ वाले में इंडिया सही रहेगा, फिफ्थ वाले में आपका सी वाला ऑप्शन सही रहेगा। अब हम ग्रामर की बात करते हैं तो यहाँ पर सेक्शन बी में राइटिंग स्किल आया है, जिसके इन इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन के बारे में आपको इसमें read the following and the notice and title, तो इम्पोर्टेंट ऑफ एजुकेशन के टाइटल दे सकते हैं इसका। और चौथे वाले में यूअर महेश या Manisha studying government higher secondary school Sironj, write and the application your principal grant you ten days leave and you have go to the marriage of brother, मतलब ब्रदर एंड सिस्टर मैरिज के लिए आपको एप्लीकेशन लिखनी है। जैसा आप लेटर लिखते हैं आपको एप्लीकेशन बना देनी है। और यहाँ पर अनूप मिश्रा, इसमें आपको young brother marriage birthday party है बर्थडे की, उसको लिखना है। इंपॉर्टेंट आप गेम्स आप ऐसे लिखना है किसी भी एक पैराग्राफ पर, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। साइंस एंड डेली लाइफ अधिकतर बच्चे करते हैं, तो आई होप आपने कर दिया होगा। पोस्टर है, पोस्टर को देखकर भी हल कर सकते हैं। फिर the bed was the place Khalistan, तो इसमें आ जाएगा आपका ओन, तो इसमें खालिस्तान में अपन ओन भर देंगे। फिर there is a note Khalistan water in the pool, तो इसमें आ जाएगा मच, मच वाटर इसका सही रहेगा। फिर ये देन का प्रयोग करा है, मतलब कंपेरेटिव डिग्री है ये, तो इसमें आ जाएगा बेटर, सही उत्तर इसका बेटर रहेगा। He went to Khalistan and engineer, इसमें आ जाएगा बीकम, बीकम इसका सही रहेगा। She works hard she will fail, तो इसमें आ जाएगा अनलेस शी वर्क्स हार्ड, यानी कि वह She works hard, यदि वो कठोर परिश्रम करेगा तो फेल हो जाएगा, इफ़ तो हो नहीं सकता, तो इसमें अनलेस का प्रयोग होगा। यदि नहीं, है ना, यदि वह कठोर परिश्रम नहीं करता है तो वो फेल हो जाएगा। फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, यू टेकन माई पेन, इसमें आ जाएगा आपका हैव, क्योंकि ये बहुवचन है और टेकन यानी कि इसकी थर्ड फॉर्म है, तो इसमें हैव सही रहेगा। फिर do as direct की तरफ बढ़ते हैं, तो do as direct में पहला वाला देख लेते हैं, combine the sentence because the train was delayed, फिर इसमें आ जाएगा because he weather was bad, है ना, खराब मौसम की वजह से आपका ट्रेन लेट हो गया। दोनों सेंटेंस में because का प्रयोग करना है, ठीक। Seema has umbrella which is a blue, correct sentence इसमें हैज अम्ब्रेला, इसको आपको थर्ड फॉर्म लगाना है इसका, है ना, विच। फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, Harish played football, Harish played football which the friends, इसको change into present perfect tense में, तो यहाँ पर प्रेजेंट परफेक्ट में बनाना है, तो पहले अपने को हरीश और साथ में यहाँ हरीश के बाद केवल लगा देना है अपने को प्रेजेंट परफेक्ट, तो हेज, हेज का प्रयोग करना है। हरीश के बाद केवल हमें हेज लगाना है, सेंटेंस में थर्ड फॉर्म लगी हुई है, वैसा का वैसा ही रहेगा। फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, Simran knows the answer unto the question, तो इसको नेगेटिव बनाना है, नाउस यानी कि सिमरन, सिमरन के बाद अपने को डज नॉट लगाना है, केवल डज नॉट, और ये जो नाउस का एस है ये एस को हटा देंगे, ये आपका सेंटेंस तैयार हो जाएगा, ठीक है। आगे की तरफ बढ़ते हैं, सेंटेंस बनाना है रीअराइव सेंटेंस मीनिंगफुल, तो यहाँ पर आपको दिया गया है young man the dressed was poorly, तो इसमें आ जाएगा the young man was dressed poorly, ये आपका सेंटेंस सही रहेगा। पैसिवाइज बनाना है, काइट्स को आगे ले जाना है, तो काइट्स, काइट्स, फिर इसके बाद लगाना है आर, बहुवचन है तो, और फिर इसमें लगाना है being, kites are being flew, flown, flown by the boys, इस प्रकार से आपको इसका प्रयोग करना है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, फटाफट हम देख लेते हैं इन क्वेश्चनों के ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न का पहले वाले का सी वाला एनालिसिस, क्योंकि वीडियो लेंथ हो रहा है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे। दूसरे वाले का सी वाला, फिर थर्ड वाले की बात करते हैं तो थर्ड वाले का डी वाला ऑप्शन सही रहेगा, फोर्थ वाले में सी वाला ऑप्शन सही रहेगा। आगे की तरफ बढ़ते हैं, टेंथ वाला, तो टेंथ वाले में फ्रॉम, इसमें आपका बी वाला ऑप्शन सही रहेगा, सेकंड वाले में बी वाला ऑप्शन सही रहेगा और थर्ड वाले में न्यूज़पेपर वाला ऑप्शन सही रहेगा। फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं, Which the sound poet C वाला ऑप्शन, दूसरे वाले में, दूसरे वाले में हिज मदर वाला ऑप्शन सही रहेगा और इसका एक्स्टिक मीनिंग तो इसका आ जाएगा मेमोरी, है ना। फिर अब ग्यारहवें वाले क्वेश्चन में आप आई होप आपने कर दिए होंगे, बारहवें के भी कर दिए होंगे, चौदहवें वाले सारे के सारे आपके बुक्स के क्वेश्चन हैं, आपने आई होप कर दिए होंगे। तो हमने वीडियो में सारे वीडियो में प्रश्न पत्र का एनालिसिस किया, प्लेलिस्ट के माध्यम से हम ardhvaarshik, त्रैमासिक सारे के सारे वीडियो की प्लेलिस्ट बनाकर हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और कुछ प्रीवियस ईयर के पेपर भी हमने हमारे चैनल के माध्यम से बताए हैं, उनकी लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे। तो जय हिंद साथियों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि इसी प्रकार नई वीडियोज़ की अपडेट आपको मिलती रहे। जय हिंद, टाटा, बाय बाय।